अवने एक काम करो गाड़ी को रीवर्स गेर में ला गाओ हाँ लेकिन मुझे डेर लग रहा है पता मी गाड़ी कहीं इधर उधर चली गई तो कुछ नहीं होगा जैसा मैं बोलता हूं वैसा करती जाओ ओके एक काम करो गाड़ी को रीवर्स गिर में लगाओ और धीरे धीरे एक्लच दबाओ और धीरे एक्सिलेटर छोड़ो बस अपन अच्छा दिन फोन पे लगे रहते मेरी तरफ ध्यान भी नहीं देते अच्छा एक काम करो गाड़ी को रीवर्स गिर मेलो हाँ हलो अवनी ये तुमने क्या कर दिये हाँ अब बद्बू काहाँ से अरे एए इसके अंतर लाश कहाँ से आगए ये जाइरे समूर्ते का बेस तो अच्छे से बनाए गया है कोई लापर वाई की गई है सलगता तो नहीं है अगर इस मुर्ती में उसको रखा क्यों हो गया है और वो भी ऐसे चैल पहल वाली कॉल्नी के बीच में रखी गई मुर्ती वो भी ऐसे कॉल्नी के बीचो बीच जह पे इसने चैल पहल है सर कॉल्नी के लोग काफी घपराय हुआ है किसी को नहीं बता है लाज किसके और सर इस कॉल्नी से कोई गायब भी नहीं हुआ है चल देखते हैं आप लोग प्लीज इन बच्चों को अंदर घर पेज दीजेगा ये सब देखना सुनना इंक लिए अच्यानी प्लीज बच्चों घर जा के खेलो जाओ आजो वकी मुर्ती में क्या था और उसे इतनी मद्बू क्यों आ रहे थी आपके बच्चे ने कहा है कि यह मुर्ती बनके दादा जी की जी मेरे पिता जी की मुर्ती थी सुमित प्रकाश नाम था हूंगा उनकी मुर्ती की बनवाई थी मेरे पते एक एक एंजिनियर और साइंटिस्ट है सुखे इलाको के लिए उन्होंने एक नई सिंचाय पद्धती का अविशकार किया था इसी से खुश होकर गवर्में ने उन्हे यह जमीन दान में दी थी और सुमीच जी एतने महान थे कि उन्हें ने वो जमीन कॉलनी को दान कर दी थी और हमने उसी जमीन पर यह बच्चों के लिए यह पार्क बनवा दिया इसलिए हमने उनके सम्मान में इस पार्क में उनकी मूर्ती लगवाई कि यह ऐसा लगता है कि किसी ने हाल में इस लाश को मूर्ती में चिपाया है हां कुछ महीनों पहले आप लग बता सकते हैं कि मूर्ती यहां कब लगाई गई थी क्योंकि शायद लाश को उसी वार तंदर रखा गया था यह क्या कह रहे है सो ऐसा हो ही नहीं सकता सुमिज जी जिस साल गुजर गए उसी साल यह मूर्ती वहां लगवाई गई थी कम से कम उन्तालिस साल हो गए उन्तालिस साल पहले? तो यह सकता है कि जब हाल खिलाल में मूर्ती पदली गई हो या फिर इसके मरमत की गई हो तब यह लाश इसमें डाल दी गई हो जी नहीं, जब से यह मूर्ती लगवाई गई है, तब से ना इसकी मरमत हुई है, और ना इसे बदला गया है इसे कैसे हो सकता है? कुछ महीनों पहले अदमी की लाश इसने पुरानी मूर्ती के अंदर कैसे हो सकता है? जए ऐसे हुआ हो कि रात के अंदरे में यह काम वा हो और आप लोगों को पता नहीं चला है बुरभी, जब आप वाच्मेंटे पता करें? सर सर इस कॉलोनी में करीब 200 फैमिली रहती है, अगर किसीने रात को पुतला बदला होता, किसीने तो देखा होता लेकिन यहां तो किसीने कुछ देखा ही नहीं सर यहां पर दो वाच्मेने, एक दिन में ड्यूटी करता है और एक रात में और दोनों का ही क्याना कि किसीने भी मरमत का काम होते हुए नहीं देखा अगर कोई काम हुआ नहीं है तो पर यह लाश मुर्थी के अंदर आई कैसे है सजी नुन्तालिस ताल पहले ब्रॉंज के मुर्थी खड़ी की गई हुए तब सले के राज तक ना किसीने उसके मरमत की ना उस मुर्थी को बदल दिया आज सर लाश मुर्थी के बाद इस लाश दोई तरीके आता ही मेरे दिमाग में एक या तो पुरानी मुर्थी के अंदर लाश और या फेर नहीं मुर्थी बना कर उसके अंदर लाश डाल कर उस नहीं मुर्थी को पुरानी मुर्थी के जगे रखी गई और पुरानी मुर्थी गायब कर दी गई होगी असर लेकिन ब्रॉंज की नई मूर्दी बनाने के लिए तो कई दौर से गुजरना पड़ा हो पहले तो उसने प्लास्टर ओफ पैरिस क धाचा तयार किया होगा फिर उस धाचे से उसने नया साचा तयार किया होगा और फिर कम से कम बारासोर डिग्री सेल्सियस पे उसने उस बढ़ा कर उसमें डालाओंगा और फिर उसके टुखड़ किया होंगे तुखड़ो को फिर विल्लिंग करके जोड़ा गया होगा फिर मूर्थी तयार होगी तो उसे खड़ा कर दिया गया होगा इस कुछ चुटकि वदमें थोड़ी होता है बहुत ताइम लगाओगा तरत या फिर कोई बड़ी गाड़ी लाई होगी, उसके साथ साथ उसे खड़ी करने के लिए क्रेन लाया गया होगा, इतना सब अगर हुआ है, फिर भी कॉली के लोग कहते हैं कि उन्हें कुछ उमालून नहीं, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं सर, सर फिर तो पहला वला तरीका इस्तमाल किया गया होगा सर, बोड़ी को कॉलीनी में लाया गया होगा, और फिर मुर्ती में रख दिया गया होगा, उसके बाद उसके अंदर लाश को रखा गया होगा, और फिर उसे खड़ा भी किया होगा, कैसे हो सकता है, कैसे हो सकता ही है सर। इतनी हचीब तरीका लाश को ठिकाने लगाने का कुणी को यजसा परने के जरूरत क्या थि वही तो इतनी तकलीफ क्योँ लाश को ब्रॉन्ज की मुर्ती के अंदर ही क्योँ कुई नगोई वजह तो ज़रूर होगी तरह कौन ये है कौन ये लाश है किसकी भी, कैसे मराएं? मरा या मारा गया इस आदमी कि उमर पहतानिस आलर इसकी मुटे लगा नहीं को खंगlagen कि मैं हम मैं ऐखोड़ियो जो जो सकते हृघे कई हिंदी मोई मूझे बी समझ में आएगा क्या बोल रहे हैं? इस आदमी की उमर 15 साल है और इसकी मौत इसके सरपर लगी जोच्की वज़े से हुई है यह हुई ना मैं, थैंक यू और और कुछ और बता सकते हैं कोई जादू है, चुटकी बजाओंगा हो जाएगा कोई जादू है जो चुटकी बजाओंगा सब कुछ हो जाएगा अन्तखरता चुटकी बजाओंगा यह आदमी गाया बजाएगा क्या बोले तुम पर्दब मैं कह रहा था सारूंके साफ आप चुटकी बजादे तो केस सॉल बोजाएगा यह यह जो कुछ भी नहीं है आले किन मेरा चुटकी बजाने का मूँन नहीं ठीक है तो मैं उदर बजा लेता हूँ चुटकी किदर चरह जाते तो वह देखिए तारीका धी कुछ मिला आई डी वॉइड़े आपको ना आई डी ना वालेट कुछ ने और ये कपड़ों की हालत देखो नाइसाब बजगी चुटकी लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता सकती हूँ अरे वाँ अब बज़ी चुटकी मुझे मालमता तारिकाची आप मुझे कभी निराश नहीं करेंगे बताए मैं आपको ये बता सकती हूँ कि ये लाश कितने समय तक उस मूर्ती में थी अच्छा कितने समय से ये लाश ब्रॉंज की मूर्ती में बंत थी वातावरन के प्रभाव में आय पेना कुछ टेस के बाद ये पता चला है कि दो महिने से ये लाश उस मूर्थी में बन थे ओ, मतलब इस आद्मिय का खुन दो मेने पहले हुआ है लगता तो ऐसा ही है लेगन सर, किसी ने इस लाश को देखा किसी ने उस मूर्थी में रखते हुए को लोनी वाले बता रहे थे कि मूर्थी उन्तालिस साल पुरानी है दोड़ साब आप यह बता सकते हैं यह मूर्थी नहीं है या पुरानी है यह मूर्थी उन्ताले साल पुरानी नहीं है नहीं है ओ, मतलब इस मूर्थी को वाहां पे ट्रक में लाया गया होगा उसी ने ट्रक को देखा कैसे नहीं मुझे नहीं पता हुए सालू के साब किसी ने उस क्रेन को कैसे नहीं देखा जिसके जड़िये उस मुर्ति को अपनी जग़ पे रखा गया मुझे नहीं पता सालू के साब उस मुर्ति में वेल्डिंग कब और कैसे की गई मुझे नहीं पता मुझे नहीं पता मुझे नहीं पता excel future पूभ मुझे लगता है लाश के गंध की वज़े से सालुमस के साब का कदिमाग खराब हो गया अप्स सालुम के साब का दिमाग करा हो गया है हें ह gelsर आ है क Γूल रहा है था हो जोँ मुझे परिशान मत करो मुझे इस लाश का चेरा भी बना रहा बोल डिस्टाब में! सर आपसे कोई सवाल नहीं करेंगे, आप चेहरा बनाएगे! चलो एक बात तो यह पता चल गए कि मुर्ती नई है और किसी ने उसमें लाश रख्की है अजर कैसे जर और कपका पता बाद में लगाएंगे पहले यह पता लगाना है कि यह नई मुर्ती बनाई किसने झाले को लगाना के जरी दोना किसी कि मुर्ठ़ स्वालत में तो उसथए मुर्ती नई करेंगे अजर किसा की मुर्यर थेवाएंगे झाले किसी बनाई जरा किके वह पन्यर्प उपक्रणाश वह बंगाार दुकान में तो कोई नहीं दिख्ख रहे हैं, वाव, एक खुब्सूरत लड़की मेरे दुकान पर? सी आइडी से हो मैं, तो क्या हुआ? लगता है तुम्हारा दिमाख थेकाने पर नहीं मिस्टाइब कुमार १३ मैं किसी कुमार सुमार को न्यांतों यॅब हमार रूए। तुम निशुद कमार नहीं है। घिर दुकान है. ओ, इस दुकान के पहले ऒले मालिक, निशेद कमार उनगी बात करें न पहले बला मालिक? हाँ, निश्द कुमार का दो महीन पहले फोन हो गया हलो, अभी जी स्था? तारिगा, बन गया ना चेहरा तो इनों ने ये दुकान निश्द कुमार से खरीदी दिए और दो महीने पहले उनका फोलग दो महीने पहले की वो लाश थी ना? जो समुर्ती में से मिली हाँ, सर, लाश? हाँ, लाश अब ये बताये कि निश्द कुमार के बारे में और क्या जानते हैं सर मुझे ज्यादा पतानी है उनकी माली हालाद भी ठीक नहीं थी और कई सलसे उनके पस कुछ काम भी नहीं था उनके घर का अट्रेस है ना? वो घर में आके ली थी जब मैं बाहर से आई तो देखा चोरो ने उनका अगला काट दिया था शायद मैं यहां होती तो उनको पचा सकती थी सर हम आपकी तकलिफ समझ सकते हैं अर्शना जी पर क्या बता सकते हैं कि क्या क्या चोरिवद? कुछ नहीं प्रुडाने के लिए हाई ही क्या घर में कुछ नहीं था और आप भी नहीं है आपके पती जो मुर्थिय बनाते थे वो किन के लिए बनाते थे? मेरा मतलब है उनके क्लाइंस कौण कौण थे मुझे पता नहीं लेकिन उनकी सारी चीजे वह अलमारी में रखते थे हम वो अलमारी देख सकते हैं? जी अलमारी देख लो जरा अर्चिना जी ऐसा भी हो सकता है कि ये जोरी का मामला ना हो मैं समझे रहे सर कुछ निशित जी का कोई दुश्मन में था जो उनकी जान लेना चाहता हो सर मामुली साज चिल्पकर उनका दुश्मन कौन हो सकता है सर आफर इस फाइल में मुर्तियों की बहुत सारी न्यूस्पेपर कटी गए सर वो जो सारी मुर्ति बनाते थे ना उसका सारा रेकॉर्ड इसी फाइल में रखते थे और सर ये देखिए तो ये मामला है सुमित जी की मुर्ति भी इनों ने बनाई थे नहीं सो छेहतर में अर्चना जी मुर्ति बनाने वाले अकसर अपनी बनाईवी मुर्तियों का अग धाचा अपने बास रखते हैं कि अगर अगर तूट फूट जाए तो दुबारा बना सके निशिद जी भी ऐसा करते थे क्या हाँ हाँ उसके वो सारे ढाचे पिछले बाजू रखते थे हम वो जगह देखना चाहेंगे सर आप सब देख रहे हैं ना यह उनके पूरी जिन्दगी की कारीगरी है उनने जितने भी मुर्थियां बलाईती उन सबका एक-एक जाचा यहाँ है वो वाला नहीं देख रहे हैं? कौनसा वाला? वो सुमित जी की जो मुर्थि करना आचा है वो वो उस तरफ होना चाहिए आप क्या देख रहे हैं? कि मिट्टी देख रहे हो यहाँ पे कोई दाचा था जो अब नहीं है अर्शना जी वो सुमित कुमार जी का मुर्थि का ढाचा यहीं पे था? हाँ यहीठ था लेगए सरर अपका मतलब वो न चोरों सोथे है नूई? सुमित कुमार जी की मुर्थि का ढाचा चोर चुराके ले गए शित जी का कोन şurब धिर रहे है लेकिन सर्व, सुमिध जी की मूर्ती का धाचा छोरा के चोर क्या करेंगे? उस धाचे की मतद से सुमिध जी की नई मूर्ती बनाई गई और उस लाश को उसमें डाल दिया गया लेकिन सर्व, हमें के से पैदा चलेगा वो लाश किस की? सारूंके साब लगे है ना राश के चेरा बनाने में एक पार चेरा बन जाये है सारी कानी सामने आ जाएगे आ डोक साब बन गया चर? इह देखो बस, यह है वो मरा हुआ हाद में क्या? यह किसी हो सकता है? डोक साब यह क्या मजाग है? आई साब, मैं मजाग नहीं कर रहा हूँ यह ही है वो साब्मी का चेरा है, ऐसा ही दिखता है वो मैं जनता था मुझे बिलकुल पता था यह कुछ ऐसा करेंगे जिसे सारा केस उलट जाए ते, क्या बात कर रहा हो जा तुम्हें? मैं ऐसा क्यों करूंगा है? क्या हो गया तुम्हें? अभजित, यह क्या कह रहा हो तुम्हें? यह उसी आदमे का चेरा है, सार मजाग क्यों करेंगे? तोकि डॉक्टर साब ने जो चेरा बनाया है, वो मूर्ती का चेरा है सुमिज जी का चेरा है, जो 49 साल पहले मर चुके है इस चेरे में सिर्फ मूर्च लगाना बागी है ना बात कर रो यह आप बता, यह आपने बनाया है चेरा मैंने तो वही बनाया है, जो मुझे खोपड़ी ने बताया मैंने तो मूर्ती देख भी नहीं है तो आप देख लिजिए, यह, यह मूर्ती है कि आप अगर आप निए वा करें जबता ना थो आं बिद आप आ दा असे कैसे हो सकता है सर ये आदमी उन्तालीस साल पहले मर चुकर आज जिन्दा होता तो असी साल का होता और आप ने कहा था ना कि ये ये मरा ओव आदमी पैतालीस साल का है कासे पॉसिमल है I'm sorry boss मजई छुटी चाहें वह आप देखूं सर जाले आम यह पता लगाने की की कोशिछ कर रहे थी कि लाज को है defendable आब यह पता लगाना है कि Sumit जी की लाज Sumit जी की मूरती में आई कैसे और क्यों सर कुछ पता चला उस लाज के बारे में देखियों उसी के बारे में हम लोग बच्चों, हमें आपकी नानी और ममी से कुछ ज़रूरी बात करने हैं और बातें ऐसे हैं जो आप लोगों को नहीं सुननी चाहिए तो आप लोगों प्लीज अंदर चाहिए क्यों? हम क्यों नहीं सुनते हैं? यह बड़ो की बाते हैं, बच्चों का कोई काम नहीं हमें पता है हमारे आजोबा की मुर्ती में से लाश मिलिये ना आप उसी के वारे हैं बात करने आये हो ना हाँ, और कुछ जरूरी बाते हैं आप लोग अच्छे बच्चे हो ना हो ना, प्लीज अंदर जाओ सर बताये ना, क्या पता चला आप लोगों को एक्चली इस केस की जाँच को लेके हम थोड़ी उल्जन में हैं और हमें लगता है कि आप सुल जा सकते हैं सुल जन को कैसे उल्जन? और मैं कैसे सुल जा सकती हूँ? दरसल यह सब हमारे परिवार वाले जैसे ही हैं जब से शादी करके आई हूँ, इस ही कॉलोनी में रह रही हूँ यह लोग सब कुछ चानते हैं आपको जो कुछ भी कहना है, इनके सामने कह सकते हैं इनके सुमित जी को गुजरे वे करीब उन्ताली साल होगे हैं लेकिन सुमित जी की मूर्ती में से हमें जो लाश मिली है वो वो सुमित जी की है यह कैसे हो सकता है? ऐसा ही हुआ है यह देखिए इतने यकीन के साथ आप यह कैसे कह सकते हैं हाँ हाँ यह होई नहीं सकता जरूर कुछ भूल हुई है आप लोगों से कोई भूल नहीं हुए यह साइन्टिफिक मेथड है जिसमें लाश की खूपड़ी का चेहरा बनाएगा और यहीं चेहरा बना सुमिध जी का लेकिन मेरे पिताजी की लाश कैसे आ सकती है यह मुम्किन नहीं है वही तो लाश की उमर करीब 45 साल की है आपके पिताजी जिंदा होते तो असी साल के उपर के होते है अब बात यह है कि असी साल का आगमी पैंताली साल का कैसे होगा यह मैं कैसे जान सकती हूँ अब आपको नहीं बदा तो हमें कैसे पता होगा चेहरा तो बिलकुल आपके पती कही है सर उनकी मौत के बाद उनका अंतिम संसकार मैंने ही किया था अगर किसी ने लाश बदल दी हो या कहिए किसी तरह वो जिंदा भी होते तो वे असी साल का इंसान पैंताली साल का होगी नहीं सकता वही तो यही बात हमें परशान कर रही है अचा आपके परिवार में कोई कोई ऐसा आपी था जो जो बिलकुल सुमिच जी से मिलता जुलता हो नहीं जब से मैं उन्हें जानती हूँ क्या जब से मेरी शादी हुई है मैंने तो आसा किसी को नहीं दीखा जो उनकी तरह दीख रहा हूँ चो कि उस मरे वए आदमी का चेहरा हूँ बहु आपके पती से मिलता जुलता है और उन दोनों में कोई संबन है या नहीं यह जानने के लिए मालती जी हमें आपकी थोड़ी मदद से है कैसी मदद अगर आपको बुरा न लगे तो हमें आपका डेने उस मरे वए आदमी से मिला के देखना होगा यही एक तरीका है सच्चा ही को जानने का चीक है मैं तैयार हूँ यूकि हम भी इस सवाल का जवाब चाहते हैं तो भी तैयार हम तेर मिलेंगे और तब जब आपके साथ मिलेंगे आता रिकदी अडियने रपोर्ट आगे पार्शल मैच है क्या पार्शल मैच है देखा इसका मतलब सालो के घलत नहीं था भॉस ये आदमी तो सुमित के परिवार काई बाख का DNA बेटी में भी है और इस मरे वुए आदमी मिले मिष्चित रूप से ये आदमी सुमित के परिवार का इगोई अगर ये सुमित का रिष्टेदार है, तो किसी ने इसे पहचाना किसे नहीं, कोई तो होगा जी इसे पहचानता है, यह बड़ी चौकाने वाली बात है, आपने तो इसका चेरा बनाया तो उसकी फोटो अमने अख़ार में बेजी, लेकिन ऐसा कोई भी आदमी सामने नहीं आय तारिकर जी, आप तो जीनियस हैं ऐसे क्या कह दिया मैंने? केस सॉल्व कर दिया है, हो सकता है यह आदमी इस देश का होई ना? हो सकता है कि मरने से कुछ समय पहले इस देश में आया? ओ, इसी निये किसी ने इसे पहचाना नहीं? हाँ, पिछले दो तीन महीने की इमिग्रेशन रिपोर्ट्स चेक करने होंगे हमें पंकज, आज के अखबार में मैंने अपना राशी फल देखा, जानते हो क्या लिखा था उसमें? क्या था सर? बहुत जल्द नोकरी में बदला होगा, इसका मतलब जानते हो? हाँ, सर, यह तो बहुत दुक्की बात है, आपका डिमोशन होने वाला है, आपकी पोस्तों मेरे से भी नीचे होने वाली है एह, क्या बोलता है? अरी, इसका मतलब है मेरा बहुत जल्द प्रमोशन होने वाला है हाँ, पिछले एक हट्टे से मुझे एसा ही लग रहा है, लेकिन मुझे एसा नहीं लग रहा है. जूँँए, सर अवीजी सर ने विल्कुल सही पता लगाया, सरु. इम्मिग्रेशन रिकोर्ड से उस मारे हुए आदमी का चैरा मैच कर रहा है, सरु. मेल आया, सरु. सर्चीन, यह तो बिल्कुल सुमिझ जैसे ही देखता है. इसका नाम ब्रेंडन है, उम्र पैतालिस साल और दो मेने पहले यूके से आया था, सरु. मतलब आते ही मौत होगी उसकी. सर, इसका नाम तो अंग्रेज हो जैसा है, बर लगता है इंडियन है. इस ब्रेंडन का कर का पता पोन नमर कुछ है? हाँ सरु, सरु. उर्वी, इस नमर पे फोन करो, कर का फोन नमर होगाई. उसके मातापिता से बात करो, मुदर साउधानी से. शायद उन बेचार को पता भी नहीं होगा ब्रेंडन के साथ क्या हुआ है. और देखो, बात्चीत में कुछ पता चलता है क्या इस ब्रेंडन के बारे में. सरु. हाँ. सरु. मैं C.I.D. छोड़ रहा हूँ. अब और बरदाश्ट नहीं होता. मैं पागल हो जाओगा. क्यों? ऐसा क्या हो गया? इस केस्ट में बहुत कंफ्यूजन है. और सबसे बड़ी बात तो यह है कि वहाँ आदमी अंग्रेज रिकला. मेरा दिमान फट जाएगा, सरु. मैं भी चुट्टी पे जा रहा हूँ. सालू के साथ के साथ की. अभी जाओ. अभी जाओ. तो इसी वाक्त, बोरिया भी सरा बांदो, निकल जाओ. जाओ. अजुट्सन. अब कुछ समय बिताओ अपनी बीवी के साथ. शायंत कुछ अकल आ जाएगी, जाओ. सर, आपका राशी भल तो सहीं निकला? नौकरी में मतलाओ. मतलब आपका रेजिगनेशन? इस्तीफा? है? सर. पुर्वी, बात हो गए? हाँ सर. एक और चौकाने वाली बात पता चलिए. क्या? सर, यह ब्रेंडन सुमित का बेटा था. ब्रेंडन सुमित का बेटा है? वो कैसे? उसकी पेले शादी से. सुमित में बेट्रिस नामकी एक अंग्रेज औरत से. उननी सो सत्तर में शादी की थी. पेटे को जन देते हुए, वो औरत मर गई. बीवी की मौत के बाद उसका दिल तूट गया. और वो अपने इस पेटे को लेकर इंडिया वापस आना चाता था. लेकिन उसकी बीवी के घरवालोंने बच्चे को आने नहीं थी. इसलिए पच्चे को नाननाने के पास छोड़कर वो इंडिया आ गया. और इंडिया में आने के बाद उसने अर्चना से शादी की. और अपने पिछली जिन्दगी मिटा दी किसी को कुछ भी नहीं बता है. और इसलिए सुमित के इस बेटे ब्रेंडन के बारे में यहाँ पे किसी को भी कुछ पता नहीं था. यह सर्. लेकिन यह ब्रेंडन इंडिया आया क्यों? क्यों आया यह? इस परी परीवार के झानने के लिए इंडिया आता है. तो एंडिया आता है और यहाँ पर उसका खून हो जाता है यह कोई और ही चक्कर है. ब्रेंडन ब्रेंडन के खूनीत हम कैसे पुछेंगी? शुरू से शुरू से शुरू करके सुरी सर, आपका मुदलब क्या था? एरपोर्ट से पंकाज, एरपोर्ट से जैसे ब्रेंडन एरपोर्ट पर उत्रा पता लगाएंगे वो कहा गया, कैसे गया, किसे मिला सर, ये फुटेज एरपोर्ट के अर्राइवल गेट की है सर जब ब्रेंडन इम्मिग्रेशन से भार निकल चुपा था सर, ये राप्रेंड, ये ये, ये कैप अला आद्मी ब्रेंडन से मिल ले आँ कैप के वज़ से इसका चेहरा ठीक शे दिखने रहा है ज़र जूम को रोज़ पर? ज़र लगता है कि जान बुछ कर ये आदमी अपना चेहरा चुपा रहा है इस चाहता है कि उसका चेहरा कैम्रे पर कैप्चिर हो आगे बढ़ो सर ये दोनों तो पारकिंग की तरफ गए इसका मतलब इस कैप वाले आदमी की काड़ी पारकिंग में है एक आम करो इन दोनों के भार निकलने से आदे घंटे तक जितनी भी गाड़ियां एरपोर्ट के पारकिंग लोड से बार निकलिये उन सब के डीटेल्स निका लो पता चल जाएगा इस कैप वाले की कौन सी गाड़ी है सर वादमी प्रेंडन को जब एरपोर्ट की पारकिंग में लेके गया उसके आदे घंटे बाद तक ये सारी गाड़ियां बाहर जा दे रहे हैं बस भी ठीक है एक एको फोन करो और पता लगाओ किस पैसेंजर को इनों ने एरपोर्ट से पिक अप किया और कहां जा के छोड़ा अलो जी मैं सी आईडी से इंस्पेक्टर सचिन बोलता हूं अच्छा ये बताये के पंदरह फरवरी को आपकी कार इंटरनाशनल एरपोर्ट किसी को छोड़ने के लिए आप क्या करने गए थे किसी को छोड़ने गए थे मैसेज आचल कुमार को के पूरवी को किसको छोड़ने गया थे पीटर फ्रैंक अच्छा ये कौन सी फ्रैट से है ओके मिस्टर डिसल्वा पुर्वीन अब बचाए सिर्व एक नंबर ये वी एच पाइपोर्ट्री टू फाइव नाइन और सिर् ये नंबर किसी मिस्टर अनिल के नाम है जो की लोना वाला के पंगलो पे रेजिस्टर्ड़ है सर लेकिन याद भी फोन ने उठा रहा है सर फोन नहीं उठा रहा है लगता हिए अनिली पीक अप करने आया था ब्रेंडन को एरपोर्ट पर सरकार इस अनिल नहीं तो ब्रेंडन का खून नहीं किया तो सकता है तुल भी एक बात तो पक् autor इस अनिल का जुरूर कोई न कोई संबंध है बेंडन के खुन के साथ सरकार के रचसेशन के हसाब से अनिल जी का गर है काफी पैसे वाले लगता है अनिल जी इतना बड़ा पंगला फॉक एपकार लेकिन इस अनिल जी को बेंडन से क्या काम पढ़ गया मुझे तो लगता है कि इंडिया में कोई जानता ही नहीं था तो यानिल एरपोर्ट तो अनली में असके बाद ये ब्रेंडन गाइब कहा होगी है कोई दुर्माजा खोल के नहीं रहा है कि अजिए कौन है अब लोग और क्या चाहिए आपके मालिक अनिल जी से मिलना है कहा है वो नहीं है आप क्यों पूछ रहें साफ देखें बेमतलब परिशान मत करिये नहीं तो अभी प्लीस को फॉन कर देंगे हम लोग सीएडी से हैं सीएडी से हैं सीएडी लगता अनिल जी उसी तरफ है जिस तरफ है भाग रहा है चलो देखते है अट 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 लगता यह अनिल जी है अनिल जी मालिक और नौकर एक साथ शराप भी रहते हैं पर अनिल जी अनिल जी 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 हम यह जानने आया है कि कुछ मेने पहले आप ब्रेंडन को एरपोर्ट से लेकर कहा गए थे एरपोर्ट ब्रेंडन मैं कुछ नहीं समझ पार यह क्या बले तुम का है और नहीं वो कार हाँ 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 अपसाज बताओ हाँ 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 किसने कहा था तुम्हें इजब करने के लिए हाँ क्या बात है आप लोगों ने हमें यहां क्यों बुलाया कुछ पता चला क्या हाँ एक चौकाने वाली कहानी यह कहानी हम आप लोगों को भी सुनाते है इस कहानी को हम वह से शुरू करते हैं जब सुमिट जी को सरकार ने जमीन दान दिया था उस जमीन में सिर्फ यह छोटा सा गार्डन नहीं था बल्के वह जमीन भी था जिस पे आज मॉल बना हुआ है आपके कॉलनी के पीछे लेकिन इस बात का पता हमें क्यों नहीं चला क्योंकि आप लोगों से पहले कुछ और लोगों को पता चल गया कि सुमीजी अपनी पूरी समीन को बच्चों के पार्क के लिए दान करना चाहते है पर यह बात उन्हें अच्छा नहीं लगा उन्हेंने सुमीजी को रोखना चाहा जब सुमीजी नहीं माने तो उनका फून करती है क्या? जिया सुमीजी का अक्सिडेंट नहीं था इसकी प्लानिंग की थी उन लोगोंने और उन लोगोंने जमीन का एक छोटा सा हिस्सा आपके कॉनली को दिया और बाकी बिल्डर्स को बेज दिये वो मॉल जहां पे खड़ा है वो जमीज बिल्डर से मिले पैसे से आश कर रहे हैं वो लोग उनके पास देश वी देश में बहुत सारे घर हैं बंगलो हैं तेर सारी गाडिया हैं और ये बात किसी को नहीं पता उनके दोस्तों और परिवार वालों को भी नहीं और सुमिची का बेटा बिंडन जब अपने परिवार वालों से मिलने इंडिया है तो उसे भी मार दिया गया क्यों यह मालूम नहीं और फिर बेटे की लाश को पिता के मूरती में छुपा दिया अब ये कैसे किया हैं ये हम जानना चाहते हैं लेकिन वो कौन लोग है यही है वो लोग सच तो यह इसी कॉलोनी में रह रह रहे हैं दोके और खोन से कमा हुए पैसो पर आयश कर रहा है लेकिन हम उने जानते हैं लेगन के फिर बेटें से मान रख बेटेंखत लिया को थी खात्राइब। खात्राइएएएँ पात्राइएएँ बेटे हैं अच्तिкा ल det Chair की वार क्या लेएएभी – अखर गे़ी घ carrying भय दॉन झाल झाल अनन्द इस जाए आरे क्या हो रहा है यह अरे अनन्द कर दो जाएंगे अंड़े कर दो दोने का नाम भी नहीं लिए था हम अगर तुम लों के लोनावले बंगले पे गए थे हम लोग नी चुतारी ना अरे तुम लोग तो वैसे ही गिरए हुए आदमी हो सुमिच जी और बे वैसे हमें पता तेल गया है, तुम लोग को मालूम पढ़ गया था कि तुम्हारे कर्दूर के बारे हमें पता चलिया है तुम्हारे नीचे उतारी है, प्लीज इसलिए को जान को नुक्सान पाँचा है और अब उसका भगदड़ का सहरा लेके भागरे तुम्हों सर उतारिया हमें, सर नीचो उतारिया प्लीज, प्लीज, नीचो उतारिया प्लीज, प्लीज, नीचो उतारिया ना लेकिन वो था आपके दोस्ते, फिर आपने उनको क्यों मार दिया क्योंकि इनके लिए पैसा दोस्ती से जादा माने रखता है लेकिन प्रेंडन को क्यों मारा? सर, एक्चुली हम उसे मारना नहीं चाहते थे हम उसे एरपोर्ट से सीधा हमारे खाली पड़े हुए फ्लैट पे लेके गए हमने सुचा था हम उसके बाग के मारने की जूटी कानिया सुना कर उसको यू के वापस बेज देंगे और उसने हमारी वो बाते सुन ली थी जिसमें हमने सुमित को मारने का जिकर किया था इसके लिए उसको मारा सा लेकिन उसके लाश मुर्ती में को चपाई हम नहीं चाहते थे कि उसकी लाश किसी भी हालत पे सी आड़ी को मिले अगर हम उसे जलाते दफनाते या किसी ताला जिल में उसकी लाश छोड़ देते तो एक नई इक दिन तो लाश मिली जाती ना फिर तो हम पकड़े जाते इस प्रिया में उसकी लाश सुमित की मूर्ती के अंदर डाल दी ताकि कोई डून ना सके अजिए तुम लोगों ने निशित को मार दिया उसके गडाउन से सुमिझ जी के पुतले का धाचा को चुरा लिया और नहीं मूर्ती बनाई है यहिए तुम लोगों ने मूर्ती जब बदली तो कॉलोनी वा कैसे नहीं पता चाला ओ सर और हमने एक दिन पूरे कॉलनी वालों को रात के खाने की दावत दी थी और हमने उनके खाने में निंद की गोलिया डालती थी अच्छा जब सारी कॉलोनी सो गई तो पुरानी मूर्ती के जगा नहीं मूर्ती रगते हैं अगर अगर अपने कार से उस मूर्ती को ठोकर नहीं मारती तो इनके काले कानमों से पर्दा नहीं हटता लेकिन सच्चाई में एक ताकत होती है तो कभी चुपती नहीं और चुर्म में भी वही कमजोरी होती है वो भी कभी चुपती नहीं इन्हें हमारे हवाले कर दीजिये, इन्हें सजा वहम देंगे यह दुनीज़ा न एक हमेर में ऊने औरहों मैं सर, मैंने सर, अमने Πेस बढ़ी वारे रेस्ट ़े भीतदेर। वहमें देने कहा मैं और हमें तो हम वे घड़ी抓 देते। हमारे हाथ बंदे हुए हैं, वादना नेकल, पंकच लेजाओ इन्हें पेटा, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने ये गुत्थी सुलजाए और छीपे हुए गुनेगारों को पकड़ लिया ये तो हमारा फर्स था लेकिन पूरी कोशिश करेंगे कि मौल की जमीन भी कॉलोनी को वापस मिल जाए आपके पती का जो सफना था पूरा हो के ही रहेगा खुश रहो बेटा, खुश रहो झाल झाल